पंजाब में इन दिनों खालिस्तान की मांग को लेकर वारिस पंजाब दे के चीफ अमृतपाल सिंह और उसके समर्थक हंगामा मचाए हुए हैं। 23 फरवरी को अमृतसर के अजनाला थाने पर अमृतपाल और उसके समर्थकों ने अपने साथी लवप्रीत सिंह तूफान की रिहाई को लेकर जमकर हंगामा काटा, जिसके बाद पंजाब पुलिस भी लवप्रीत की रिहाई के लिए मजबूर हो गई और अगले ही दिन लवप्रीत को रिहा भी कर दिया गया। अब पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और खालिस्तानी अमृतपाल, ISI और पाकिस्तान को लेकर बड़ा कनेक्शन बता दिया है। क्या कुछ कहा है भगवंत मान ने, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूं कीर्ति और आप देख रहे हैं News Tak. सीएम मान एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उनसे अजनाला हिंसा और खालिस्तान के नारे लगाने को लेकर सवाल किया गया, जिसका जवाब देते हुए सीएम ने कहा कि 1000 लोगों को पूरा पंजाब नहीं माना जा सकता। कुछ लोग हैं जिन्हें विदेशों से और पाकिस्तान से फंडिंग होती है, जिससे उनकी दुकानें चल रही हैं। सुनिए भगवंत मान का ये पूरा बयान।
आप हजार लोगों को क्या क्या पंजाब मानती हैं? आप आके देखिए, खुद आके देखिए आप कौन कौन वहां पे नारे लगा रहा है। ये कुछ लोग हैं बस, और वो उनको फंडिंग होती है विदेशों से, दुकानें चलती हैं, विदेशों से फंडिंग होती है, पाकिस्तान से फंडिंग होती है। तो ड्रोन जो है वो, वो राजस्थान का हमसे ढाई गुना बड़ा बॉर्डर है जो पाकिस्तान के साथ टच करता है। वहां क्यों नहीं ड्रोन आते, पंजाब में क्यों आते? क्योंकि उनके आका बैठे हैं कि पंजाब को डिस्टर्ब किया जाए। पंजाब नहीं डिस्टर्ब होगा, पंजाब में अमन भाईचारा कायम है और पंजाब की सरकार तरक्की की ओर पंजाब को लेकर जा रही है।
इससे पहले पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने अजनाला घटना को लेकर ट्वीट के जरिए अमृतपाल सिंह पर भी निशाना साधा था। उन्होंने ट्वीट में लिखा था कि गुरु ग्रंथ साहिब जी को ढाल बनाकर पुलिस थानों तक ले जाने वाले पंजाब और पंजाबियत का वारिस बोले जाने के लायक नहीं है। बता दें कि भगवंत मान के साथ पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी अमृतपाल को लेकर आशंका जताई थी कि ISI की शह पर अमृतपाल को पंजाब में फिर से खालिस्तान का मुद्दा भड़काने के लिए दुबई से पंजाब वापस भेजा गया है। बता दें कि अजनाला हिंसा को लेकर पंजाब की आम आदमी वाली सरकार विपक्ष के सवालों के घेरे में आ गई है, जहां एक तरफ राजनीति पार्टियां द्वारा घटना को लेकर सरकार पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं, तो वहीं सिख संगठनों द्वारा भी अमृतपाल सिंह की निंदा की जा रही है। साथ ही लवप्रीत सिंह तूफान को पुलिस हिरासत से छुड़ाने के लिए जिस तरह से अमृतपाल सिंह ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब के पावन स्वरूप को ढाल बनाया था, उसको लेकर सिख संगठनों में आक्रोश की स्थिति बनी हुई है। क्या है ये मामला जिसे लेकर पंजाब अजनाला में खालिस्तानी और पुलिस के बीच झड़प हुई? तो इस पे हम आपको बता दें कि 18 फरवरी को दंगा और अपहरण के आरोप में लवप्रीत सिंह तूफान को गिरफ्तार किया गया था। इसके बाद लवप्रीत को रिहा करने की मांग को लेकर वारिस पंजाब दे के संगठन के प्रमुख अमृतपाल सिंह और उनके समर्थकों ने प्रदर्शन कर थाने पर बंदूक तलवार से हमला कर दिया। बाद में पंजाब सरकार से अपनी बात मनवाते हुए अपने साथी को रिहा भी करवा लिया।
इसके अगले ही दिन लवप्रीत सिंह को यानी रिहा कर दिया गया। इसको लेकर सुरक्षा एजेंसियां गंभीर हैं। गृह मंत्रालय ने इस मामले में स्टेट पुलिस और आईबी से पूरे घटनाक्रम को उसकी जानकारी मांगी है और सारी जो रिपोर्ट्स है उसे तलब कर लिया गया है। WARIS PUNJAB DE के चीफ अमृतपाल सिंह की बात करें तो उसे पंजाब का दूसरा खालिस्तानी नेता यानी भिंडरावाला 2.0 माना जाता है। अमृतपाल का नाम पंजाब के शिवसेना नेता सुधीर सूरी हत्याकांड में भी सामने आया था। अमृतपाल का जन्म अमृतसर के जल्लूपुर खेड़ा गांव में उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। बारहवीं की तक पढ़ाई करने के बाद 2012 में पूरा परिवार उसका दुबई चला गया था और पिछले ही साल फरवरी में दीप सिद्धू की मौत के बाद वो WARIS PUNJAB DE के संगठन से जुड़ा और उसे लीड कर रहा है। दीप सिद्धू वही शख्स है जो किसान आंदोलन के वक्त लाल किले पर चर्चा में आया था, जिसने झंडा फहराया था। हाल ही में अमृतपाल सिंह ने एक विवादित बयान भी दिया था और कहा कि हमें रोकने की कीमत दिवंगत पीएम indira gandhi को भी चुकानी पड़ी थी, अब हमें कोई नहीं रोक सकता, चाहे वो पीएम मोदी हो या amit shah हो या फिर भगवंत मान। इन दिनों अमृतपाल और उसके साथियों की गतिविधियों के चलते उस पर केंद्रीय एजेंसी भी नजर बनाए हुए हैं। आरोप यही कि वो KHALISTANI MOVEMENT को हवा दे रहा है। वैसे आने वाले दिनों में अमृतपाल क्या कुछ नया करने वाला है, इस पर सबकी निगाह टिकी होगी। आपकी क्या राय है अमृतपाल सिंह को लेकर? कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताएं। साथ ही हमारी इस रिपोर्ट के लिए अपना फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। देश विदेश से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए देखते रहिए News Tak.